मसूद अजहर को कल साहब कहकर संबोधित किया, जिसके बाद राजनीतिक गलियारों में बवाल मच गया। विवाद के बाद मांझी ने अपनी गलती स्वीकारते हुए कहा कि यह स्लिप ऑफ टंग था, लेकिन इस दौरान भी मांझी की जुबान फिर फिसल गई। आज मांझी ने कहा कि मसूद अजहर महान आतंकी है और यूएन ने उसे वैश्विक आतंकी घोषित कर दिया है।
मनमोहन सिंह के समय से उनको अजहर साहब को आतंकी घोषित करने का प्रयास किया जा रहा था और दबाव बनाया जा रहा था। ये इत्तेफाक है कि इस बार डिसीजन लिया गया। तो इसमें अगर भाजपा के लोग और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अगर श्रेय अपने को लेते हैं, हम समझते हैं उचित नहीं है। दुश्मन को भी हम लोग प्यार से बात करते हैं और यही कारण है कि मसूद साहब शब्द निकल गया था, लेकिन इसका कतई मतलब नहीं है कि मसूद को साहब कह करके हम आतंकी न होने का प्रमाण पत्र दे दिया है, सो बात नहीं है। वो महान आतंकी है। वैसे परिस्थिति में ये जो अभी यूनिवर्सल आतंकी उसको घोषित किया जाना एक बड़ी बात है।
तो इंटरनेशनल टेररिस्ट मसूद अजहर को लेकर पूर्व सीएम जीतन राम मांझी का बार बार जुबान उनकी फिसल रही है। पहले मांझी ने मसूद को साहब कहा और अब इस पर जब हंगामा हुआ तो सफाई देने लगे, लेकिन पूर्व सीएम सफाई देने में भी चूक गए हैं। सफाई देते हुए जीतन राम मांझी ने इंटरनेशनल टेररिस्ट को महान बता दिया और इतना ही नहीं, जीतन राम मांझी ने यह भी कहा कि साध्वी प्रज्ञा ठाकुर और गिरिराज सिंह को मैं भाषाई आतंकी मानता हूं।
कि सर आखिर क्या वजह रही कि एक आतंकी को साहब कहने की नौबत आ गई?
देखिए, इस संबंध में तो हम अपनी बात कह दिया है कि वो कुछ नहीं था, सिर्फ स्लिप ऑफ टंग था। लेकिन हम लोगों की जो संस्कृति रही है, दुश्मन को भी हम लोग प्यार से बात करते हैं और यही कारण है कि मसूद साहब शब्द निकल गया था, लेकिन इसका कतई मतलब नहीं है कि मसूद को साहब कह करके हम आतंकी न होने का प्रमाण पत्र दे दिया है, सो बात नहीं है। वो महान आतंकी है। वैसे परिस्थिति में ये जो अभी यूनिवर्सल आतंकी उसको घोषित किया जाना एक बड़ी बात है। लेकिन हमारे भाजपा के साथी लोग हर चीज़ को अपने में लेकर के मार्केटिंग करते हैं। ये काम तो कहना चाहिए कि मनमोहन सिंह को थैंक्स देना चाहिए। मनमोहन सिंह के समय से ही उसको आतंकी घोषित करने का प्रयास किया जा रहा था। सारा मामला ठीक था। ये इत्तेफाक है कि आज उसको दो दिन पहले घोषित किया गया, तो इसका कतई मतलब नहीं है कि मोदी जी का उसको श्रेय है या भाजपा नीति भारत सरकार का श्रेय है। ये श्रेय जाना चाहिए मनमोहन सिंह को, कांग्रेस नीति सरकार को।
एक बात, कल जब आपका बयान आया था तो ये कहा गया कि मुस्लिम तुष्टिकरण की पराकाष्ठा है ये ये बयान, इसको किस तरह से देखें?
देखिए, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तीन तैसी। मुस्लिम भी तो हिंदुस्तान के नागरिक हैं, उनकी जनसंख्या आज 19 करोड़ के आसपास, वहाँ 130 करोड़ में वो हैं। तो क्या हम मान के चलें जिस प्रकार से एनआरसी के नाम पर मुस्लिम और शेड्यूल कास्ट को ये लोग दरकिनार करना चाहते हैं भाजपा नीत सरकार, तो क्या समझते हैं दूसरे लोग भी मुस्लिम को दरकिनार करे? ये तुष्टिकरण का मामला नहीं है, ये मामला विशुद्ध आतंकवाद से संबंधित है जिसका हम घोर विरोधी हैं।
कैमरामैन सिंधु मनीष के साथ आशुतोष चंद्र।